वित्त मंत्री स्रीमान अरून जेटली जी को उत्तम बजेट देने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ येक ऐसा बजेट है जो गरीब को ससक्त बनाएगा बुनियादी धाचे को और मजबुद भी बनाएगा गती भी देगा हर किसी की उमीदों को अउसर देगा अर्थ तंत्र को एक नई ताकत देगा नई मजबुदी देगा और विकास को बहुत तेजी देगा इस बजेट में हाईवे भी बने आईवे भी बढ़े डाल के दाम से लेकर डेटा की स्पीड तक रेल्वे के मोडनाईजेशन से लेकर के सरल एकोनोमिक निर्मान करने की दिशा में सिक्षा से लेकर के स्वास्त तक उद्यमी से लेकर के उद्योग तक टेक्स्ट्राइल मेनिफेक्चरिंग से लेकर के टैक्स डिडक्शन तक हर किसी के सपने को साकार करने का ठोस कदम इस बजेट में साफ साफ नजर आता है इस अइतियासिक बजेट के लिए वित्त मिंत्री के साथ साथ उनकी पूरी टीम भी अभिनंदन के अधिकारी है ये बजेट देश के विकास के लिए पिछले धाई वर्स में जो कदम उठाए गए जो फैसले ले गिया है और भविश में और मजबुती के साथ आगे बढ़ने की रादों के बीच ये एक बहुत महत्वपूर कड़ी है इस बजेट को मैं देख रहा हूँ एक अन्य महत्वपूर कदम है कि रेल्वे बजेट को जनरल बजेट में मर्ज कर दिया गया है इससे अब पूरे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर उसको इंटेगरेट प्लानिंग में मदद मिलेगी देश में परिवहन से जुड़ी आवशक्तों की पूर्ती में रेल्वे अब अपना योगदान और बहतरीन तरीके से कर पाएगी ये बजेट, क्रिशिक शेत्र, ग्रामिन शेत्र, सामाजिक कल्यार, इंफ्रसेक्चर, इन सभी शेत्रों में एक विशेश ध्यान आकरसित करता है निवेश बढाने और रोजगार के नए अवसर पैदार करने की दुर्श्टी से सरकार की जो प्रतिवद्दता है वो इस बजेट में साप साप नजर आती है योजनाओं के लिए आवंटन में भी बहुत बरोत्री की गई है सरकारी निवेश को मजबूती देने के लिए रोड और रेल सेक्टर के लिए भी आवंटन में काफी बुर्द्दी की गई है सरकार का लक्ष दो हजार माईस तक हमारे देश के किसानों की आए दबल करने का इरादा है दो गुना करना है नीतियां एम योजनाएं उसी प्रकार से ताय की गई है बजेट में सबसे ज़्यादा जोर इस बार भी किसान, गाउं, गरीब, दलीट, पीडीट, शोचीट उन पर कैंजरीट किया है एग्रिकल्चर, एनिबल हासमंडरी, डेरी, फिसरीज, वाटरशेड डेवलोप्मेंट, स्वाच्छ भारत मीशन यह सारे छेतर ऐसे हैं, जो गाउं की आर्थिक स्थिती में बहुत बड़ा बड़ाव भी लाएंगे और ग्रामिन जीवन जीने वाले लोगों के क्वालिटी ओफ लाइफ में भी बहुत बड़ाव लाएंगे बजेट में रोजगार बढ़ाने पर भी भरपूर जोस दिया गया है नोकरी के लिए इन्हें अवसर पैदा करने वाले सेक्टर, इलेक्टोनिक्स मैनिफेक्चरी, टेक्स्टाइन, उसको विशेश राची दी गई है अज संगडिक छेत्र में काम करने वाले लोगों को संगडिक छेत्र में लाने के लिए भी व्यापक प्रावधान किये गए है स्किल डवलप्मेट, बजेट में काफी बरोत्री के गई हैं, ये हमारे देश के युगाओं को ध्यान में रख करके और जो डेमोग्राफिक डिवीडन है, इसका भरपूर फाइदा भारत को मिले, उस पर ध्यान केंदित किया है मात्मा गांदी, नेशनल रूरल एंप्लोमेट गरेंटी स्कीम, उसके लिए भी अब तक जितना हुआ है, किसी भी वर्ष में न हुआ हो, इतना रेकोर्ड अवंटन किया गया है बजेट में महिला कल्यान पर भी विशेश ध्यान दिया गया है, बहलाओं और बच्चों से जुड़ी योजनाओं के लिए बजेट में पृद्धि की गई है, स्वास्त और उच्च सिख्षा के लिए भी बजेट में काफी बढ़ोत्री की गई है आर्थिक विकास में तेजी लाने और रोजगार के नए अवसर बनाने में हाउसिंग और कंस्रक्शन सेक्टर इसकी बहुत बड़ी भूमिका है ये बजेट ग्रामिर के साथ साथ शहरी इलाकों में भी हाउसिंग सेक्टर को मजबूती प्रदान करने वाला है रेल्वे के बजेट में एक बात पर विशेस बल दिया है और वो है रेल्वे सेटी फंड इस फंड के मदद से रेल्वे सुरक्षा पर परियाप्त धन्रा से खर्च करने में मदद मिलेगी बजेट में रेल्वे और रोड इंस्ट्रा स्ट्रक्षर के कैपिटल एक्स्पेंडिशर में काफी बढ़ोत्री कर दी गई है डिजिटल एकडामी के लिए जो कॉम्प्रिहंसिव पैकेज दिया गया है उससे टैक्स्ट्रोरी की संभावनाएं कम होगी और अर्थ ववस्ता में काले धन के प्रभापर नियंत्रन संभव होगा डिजिटल एकडामी को एक मिशन के तौर पर शुरू किये जाने से आने वाले वर्ष में 2017-2018 2500 करोड डिजिटल ट्रांजेक्शन के बड़े लक्ष को प्राप्त करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी हमारे वित्तमत्न जी ने कर प्राणाली में जो सुधार और संसोधन किये हैं उससे मद्यमबर को राहत मुलेगी उद्योगों के स्थापना होगी रोजगार के आउसर मिलेंगे भेद्भाव के अउसर खत्म होंगे और सबसे महत्पूर पहलू हुए कि नीजी निवेश को प्रोचान मिलेगा बजेट में व्यक्तिकत इंकम टेस्ट कम करने की गोश्रांग देश के मद्यमबर को ज्यादा सफर्ष करती है बड़ी महत्पूर है दोस प्रतिशत से एकदम पांच प्रतिशत कर देना बड़ा साहस्पूर निर्णे है करिब करिब हिंदुस्तान के अधित्तम करदाताओं को इससे बहुत बड़ा लाब होने वाला है अपने देखावा का बजेज में काले धन और प्रस्थाचार के खिलाब मेरी लड़ाई नेरंतर चल रही है पोलिटिकल फंडिंग की चर्चा हमारे देश में बहुत होती रही है राजलितिक दल्व हमेशा चर्चा के घेरे बे रहे है चुनाव के अंदर डोनेशन एकत्र करने की नई योजना भी वित्तमंत्री जी ने देश के आशा आकांशा और काले धन की खिलाब के लड़ाई के अनुरूप आज प्रस्तूत की है देश के छोटे और मद्यम उद्योग नोकरी के नए अवसर परदा करने के सबसे बड़े स्रूत है इन उद्योगों की पुरानी माँग रही है कि ग्लोबल कॉम्पेटिशन में वैस्विक स्तर पर मुकाबला करने में उनको कठिनाई आ रही है अगर इसके लिए टेस्ट कम किया जाएं तो हमारे लगूत्योग जो की करीब करीब 90 प्रतिशत से जाता है देश में और इसलिए सरकार ने छोटे छोटे उद्योगों को और उसमें परीभाशा में बड़लाव करके उनके दाइरे को भी बढ़ाया है और टेक्स को भी 30 प्रतिशत से घटा करके 25 प्रतिशत कर दिया है यानि देश के उद्योग जगत के 90 प्रतिशत से जादा लोग इसका लाप ले पाएंगे ये फैसला मुझे मिश्वास है कि देश के छोटे उद्योगों को ग्लोबली कॉम्पुटेटिव बनने में बहुत बड़ी मदद करेगा ये बजेट देश के विकास के लिए एक मजबूत कदम है इस बजेट से रोजगार के नए अवसर पहता होंगे संपून आर्थिक विकास में मदद मिलेगी किसानों की आमदनी बढ़ाने में ये पूरक होगा नागरिकों को उनकी क्वालिटी ओफ लाइफ को ध्यान में रखते हुए शिक्षा, स्वास्त, आवास ये सारी चीजों में अधिक अच्छी सुविदाई की सर्भावना बढ़ेगी और बिना विक्तिय घाटा बढ़ाएं देश के मद्दमबर के पास उसकी खरिच सकती बढ़ें उसके जेब में ज़्यादा पैसे आएं उस दिशा में प्रयास है एक प्रकार से ये बजट हमारा देश जो बदल रहा है उसको और अधिक तीजी से बदलने का प्रयास एक प्रकार से हमारे सप्रों से जुड़ा हुआ हमारे संकल्पों से जुड़ा हुआ ये बजट एक प्रकार से हमारा फ्यूचर है हमारी नई पीडी का फ्यूचर है हमारे किसान का फ्यूचर है और जब मैं फ्यूचर कहता हूं तब उसका मेरा मन में एक मिनिंग है F से Farmers किसामों के लिए U से Under Privilege दलीत, पीडीत, सोशीत, बंचीत, महिला उनके लिए T से Transparency पारदरशिता टेकनोलोजिकल अपग्रेडेशन आधुनिक भारत बनाने का सपना U से Urban Rejuvenation सहरी विकास के लिए और R से Rural Development ग्रामिनी विकास के लिए और E से नव जवानों के लिए Employment उद्योग साहसिकों के लिए Entrepreneurship Enhancement नई रोजगार को बढ़ावा देने के लिए नव जवान उद्यवियों को बढ़ावा देने के लिए मैं इस बजेट के लिए इस फ्यूचर को पस्तूद करते हुए वित्यमंत्री जी को फिर से एक बार बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को उनके सपने साकार करने की दिशा में ये बजेट एक बहुत बड़ी सहाई व्यवस्ता है जो देश को आगे भी बढ़ाएगा विकास की नहीं हुचाईयों को पार करेगा और देश में एक नया विश्वास का माहुल बनाने में ये बजेट बहुत ही उपकारख होगा ऐसा मेरा पूरा विश्वास है फिर एक बार वित्तमंत्री को वित्तमंत्रा ले को उनके पूरी टीम को रज़े से बहुत बहुत बढ़ाईए झाल